खबर धोलपूर के कोत्वालिक श्वेतर से जहां पुरानी रंजिश के चलते मौरोली गाउं के दो पक्षों में खुनी संघर्ष छड़ गया और इस संघर्ष में दोनों पक्षों के करीब आधा दरजन लोग गंभी रुप से घायल हो गये गायलों को ग्रामिणों ने जिलास्पताल में भरती करवाया और जहां से एक युवक को हायर सेंटर के लिए रैफर किया गया दोलपुर में दो पक्षों में खुनी संघर्ष हो गया और इस खुनी संघर्ष के बाद दोनों ही पक्षों के आधा दरजन लोग गंभी रुप से घायल हो गये यह पूरा मामला को त्वाली थानक्षेतर के मोरोली गांग का है जहां मामूली विवात को लेकर दो पक्षों में खुनी संघर्ष हो गया और जिसके बाद आधा दरजन से भी लोग गंभी रुप से घायल हो गये और इसे खबर पर हमारे साथ धौलपूर से एवन समवाद दाता मुनेश धाकडए फोन लाइन पर मुझूद है मुनेश क्या था यह पुरा मामला जी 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 मैं बता दूँ कि दौलपूर जिले के कोटवाली थाना खेसरे के मोरोली गाहूं है आज सोगे दो पक्षों में फूनी संघर्ष हो गया जो प्रानी रजिस बताई आ रही है और दोनों तरफ से करीब आदा गंटे तक चले यह फूनी संघर्ष में दोनों तरफ के तीन पीज लोग ग्राहिलों को ग्रामिरों ने चिला चेकिसाल के ट्रॉमाबार्ड मां बर्ती कराया है जहां पर एक जो गाहन है उसकी ना चुकालत होने पर चिकिश्च़ों ने आयरे अन्र के लिए रह पर कर दिया है बता जा रहा है कि यह दोनों पक्षों में पुरा लाने की बात कही तो दोनों में कास नहीं हो गई और बिवाद इतना बढ़ गया कि दोनों परब से लाटी बाता जर्म हो नहीं लगी जी मुनेश तमाम जानकार दने के लिए बहुत बहुत शुक्री आपका तेगा फिर से आपको बता दूं कोतवारी थानक्षेतर के मोरोली गाउं का यी पूरा मामना था